जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूं आप सभी के अपने चैनल Target Selection में। साथियों आज की इस वीडियो में SSC GD 2025 एग्जाम को क्रैक करने के लिए SSC GD 2025 का पूरा ऑफिशियल सिलेबस देखेंगे। यानी कि जो भी साथियों ऑफिशियल सिलेबस में टॉपिक्स हैं उन सभी टॉपिक्स को साथियों कंप्लीट करेंगे आज की इस वीडियो के माध्यम से। तो साथियों हम चारों विषयों को देखेंगे, हिंदी को, GK GS को, करंट अफेयर को, Reasoning और मैथ को साथियों। और आज के इस वीडियो में हिंदी के पूरे 20 सवाल हैं। अगर ऐसे ही 20 सवाल आपके एग्जाम में आ जाते हैं तो कितना स्कोर आपका रहता है ये समझ लीजिए साथियों। 11 से 12 प्रश्नों से कम आपका स्कोर नहीं होना चाहिए हिंदी के सेक्शन में। तो क्लास आपकी शुरू हो चुकी है। पहला सवाल है कि शुद्ध वर्तनी वाला इसमें से शब्द बताइए, यानी कि प्रशंसा की अगर बात करें कैसे लिखा जाता है तो साथियों ऐसे लिखा जाता है और ऐसे कहां पर लिखा हुआ है, ऑप्शन नंबर सी में लिखा हुआ है। तो जिनका आंसर यहां पर सी है बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए दिए गए शब्द का विलोम आपसे पूछा जा रहा है। शुक्ल का विलोम क्या होता है, तो शुक्ल का विलोम साथियों क्या होता है, कृष्ण होता है। अगर आपसे श्वेत का विलोम पूछा जाए तो क्या हो जाएगा साथियों, श्याम हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर का सवाल है, कह रहे कि पापड़ बेलने का मतलब क्या होता है बताइए। तो पापड़ बेलने का मतलब पीछे पड़ना नहीं, बेकार जीवन व्यतीत करना नहीं, बहुत श्रम करना, यानी कि बहुत संघर्ष करने को ही कहा जाता है। भाई तुमने तो बहुत पापड़ बेल लिए। उसके बाद देखिए अगला सवाल है, कह रहे कि कुलीन शब्द के लिए सही वाक्यांश इनमें से कौन सा होगा। तो कुलीन की जब हम साथियों बात करते हैं, जो अच्छे कुल में जन्मा होता है ना उसको क्या कहा जाता है, उसको कुलीन कहा जाता है। इसलिए राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। अब उसके बाद देखिए यानी कि आज अंत्याक्षरी प्रतियोगिता नहीं होगी, यानी कि देखिए सभी ऑप्शंस की जब हम बात करें तो यहां पर सभी ऑप्शंस में अंत्याक्षरी लिखा है अलग अलग तरीके से, लेकिन आपको बताना है सही अंत्याक्षरी कैसे लिखा जाएगा। देखिए तो अंत्योदय लिखा है, अंत्योदय यहां पर नहीं आएगा, अंत्योदय कोई प्रतियोगिता थोड़ी ना होती है, अंत्योष्टि भी नहीं होती, अंताक्षरी ऐसे लिखा जाता है नहीं साथियों। अंताक्षरी की अगर बात करें जैसे आपका साथियों यहां पर अगर बात करें, यहां पर भी तो नहीं सही लग रहा है, ठीक है। अच्छा यहां पर अंक की बिंदी आ गई तो चलो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए अंताक्षरी की अगर साथियों मैं आपको बताऊं तो अंताक्षरी ऐसे लिखा जाएगा। कैसे लिखा जाएगा, जैसे मैंने लिखा है ना साथियों ऐसे लिखा जाएगा अंताक्षरी। तो इस प्रकार जो आप लोग ध्यान रखेंगे ना वो इस वाले शब्द को याद रखेंगे। चलिए अब उसके बाद देखिए अगला सवाल है, कह रहे कि पहाड़ के ऊपर की समतल भूमि को क्या कहा जाता है। तो पहाड़ के ऊपर की समतल भूमि को आदित्यका कहा जाता है। क्या कहा जाता है साथियों, आदित्यका कहा जाता है, ये आपको मालूम होना चाहिए। अंत अंतरिक्ष की अगर बात करते हैं साथियों, देखिए पृथ्वी और आकाश के बीच के स्थान को क्या कहा जाता है, अगर आपसे पूछा जाए तो आपको अंतरिक्ष बताना है, ठीक है ना। चलिए उसके बाद देख लीजिए अगला सवाल है, कह रहे कि गुरुजनों पर श्रद्धा रखनी चाहिए। तो गुरुजनों पर श्रद्धा रखनी चाहिए, यहां पर कहां पर त्रुटि है गुरुजनों पर, ये तो बिल्कुल सही लिखा हुआ है इसमें गुरुजनों पर।
रखनी चाहिए, ये भी सही लिखा हुआ है। श्रद्धा बिल्कुल सही लिखा हो, तो मैं कहूंगा यहां पर कोई त्रुटि नहीं होगी, कोई त्रुटि नहीं होगी, तो ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाले शब्द को बताइए कैसे लिखा जाता है। साथियों शुद्ध वर्तनी वाला शब्द मुझे बता दीजिए। तो यहां पर उन्मीलित की अगर बात करें साथियों, कैसे आपका उन्मीलित लिखा जाता है, मेरा मानना है साथियों उन्मीलित आपका इस प्रकार से लिखा जाता है, और ऐसे कहां पर लिखा हुआ है, ऑप्शन नंबर सी में लिखा हुआ है। तो इस प्रकार आपका आंसर अगर है ऑप्शन नंबर सी के साथ, तो मैं कहूंगा बिल्कुल करेक्ट है। अब उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का सवाल है, कहा जा रहा है कि उस विकल्प का चयन कीजिए जो निम्न मुहावरे का अर्थ को व्यक्त करता है। यानी कि ज्योतियों में दाल बांटना, इसका मतलब क्या होता है? साफ इनकार करना नहीं, बाधा पैदा करना नहीं, आपस में लड़ाई झगड़े को करना कहना कहा जाता है जूतियों में दाल बांटना। यानी कि आपस में लड़ाई झगड़ा हो जाना, इसको क्या कह सकते हैं? जूतियों में दाल बांटना इसको कह सकते हैं। उसके बाद देख लीजिए नेक्स्ट नंबर का सवाल है, कह रहे कि आंख का समानार्थी शब्द आपसे पूछा जाता है। देखिए आंख की अगर बात करें ना, तो आंख के बहुत सारे समानार्थी बनते हैं। जैसे कि आंख की अगर बात करें तो आंख को दृग कहा जाता है, ठीक है, आंख को साथियों लोचन कहा जाता है, आंख की अगर बात करें तो अक्षी कहा जाता है, आंख को क्या कहा जाता है? अक्षी कहा जाता है, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें आप लोग ध्यान रखें। क्या आंख को वासव कहा जाता है? नहीं, धनुष कहा जाता है। साथियों देखिए ये हग लिखा हुआ है, ठीक है, हग नहीं होना चाहिए, यहां पर द्रग होना चाहिए। हो सकता है टाइपिंग वगैरह मिस्टेक हो गई हो, तो मैं कहूंगा ये चीज आप लोग यहां पर ध्यान, क्योंकि अंबु भी नहीं कहते हैं आंख को, ठीक है, क्योंकि अंबु का मतलब होता है जल, ठीक है, और धनुष लिखा हुआ है ना, इसका मतलब क्या होता है? राक्षस इसका मतलब होता है। और यहां पर जो वासव लिखा हुआ है, वासव भी इसका मतलब, क्योंकि वासव एक तरीके से इंद्र का पर्यायवाची होता है। खैर अगले नंबर का सवाल देखिए, कह रहे कि चार भुजाओं वालों के लिए एक शब्द क्या होगा? तो जिसकी चार भुजाएं हो उसको एक तरीके से, यानी कि चार भुजाओं वाले के लिए अगर एक शब्द की हम बात करते हैं तो इसको चतुर्भुज कहा जाता है। क्या कहा जाता है साथियों? इसको चतुर्भुज कहा जाता है, जिनका आंसर ऑप्शन नंबर बी के साथ है। मैं कहूंगा आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट है। हमारे गांव में एक तालाब की स्थापना हुई। क्या कभी तालाब की स्थापना होती है या घर की स्थापना होती है, दुकान की स्थापना होती है, मंदिर की स्थापना होती है? देखिए घर का निर्माण, घर का नहीं, अगर मकान होता तो मकान का निर्माण कह सकते थे, लेकिन हाँ मंदिर की जो होगी ना, मंदिर की स्थापना ही होगी। इसलिए आंसर आपका अगर है ऑप्शन नंबर डी तो मैं कहूंगा बिल्कुल करेक्ट है। भारत में अनेकों राज्य हैं, रेखांकित शब्द कौन से कारण से अशुद्ध है? मतलब मुझे बताइए क्या इसमें, इस वाक्य में यहां से लेके जो यहां तक वाक्य है, इसमें क्या सर्वनाम से संबंधित अशुद्धि है? मैं कहूंगा नहीं। क्रिया से संबंधित अशुद्धि है? मैं कहूंगा नहीं। वचन से संबंधित अशुद्धि है? मैं कहूंगा बिल्कुल ठीक, क्योंकि भारत में अनेकों राज्य हैं ये नहीं होना चाहिए, भारत में अनेक राज्य है ये होना चाहिए। तो वचन से संबंधित अशुद्धि है, वचन से संबंधित गलती है, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद देखिए वकीलों ने कागजात की दर्शन की या सर्वेक्षण किया या निरीक्षण किया या जांच किया। तो यहां पर खाली जगह में कौन सा वर्ड आ जाएगा? मेरा मानना है साथियों कि वकीलों ने कागजात की जांच की, ये आना चाहिए। तो आपका राइट आंसर जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। जिसके पार देखा जा सके उसके लिए एक शब्द क्या हो सकता है, तो उसको पारदर्शी कहा जाता है, और जिसके पार नहीं देखा जा सकता उसको साथियों अपारदर्शी कहा जाता है। तो ये दोनों चीजें, दोनों बातें आप लोग ध्यान रखेंगे। अगला सवाल है, कह रहे कि नियमित अभ्यास मूर्ख को भी चतुर बना देती है, इसमें गलती कहां पर है, कौन से वाले पार्ट में गलती है बताइए। देखिए नियमित अभ्यास मूर्ख को भी ठीक है ना, मूर्ख को भी चतुर बना देता है। क्या नियमित अभ्यास सही है? नियमित अभ्यास, ठीक है ना, नियमित अभ्यास मूर्ख को भी चतुर बना देता है, ठीक है, बताइए यहां पर कहां पर, देखिए देता है आना चाहिए, नियमित अभ्यास मूर्ख को भी चतुर बना देता है, देती है नहीं आना चाहिए। तो मैं कहूंगा साथियों यहां पर दिक्कत है, तीन वाले में दिक्कत है, तीन वाले में दिक्कत है, तो ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए इंद्र का आपको बताना है समानार्थी शब्द क्या होगा। तो इंद्र की अगर बात करें, अभी मैंने आपको बताया था, ठीक है, वासव किसे कहा जाता है, इंद्र को कहा जाता है, और कौन से ऑप्शन में वासव है, तो ऑप्शन नंबर सी वाले में है। उसके बाद देखिए पानी फेर देना, इस मुहावरे का मतलब क्या होगा, जवाब न देना नहीं, संभाल लेना नहीं, बुरा भला कहना नहीं, बिगाड़ देना। किसी भी काम को बिगाड़ देना यानी कि किसी भी काम पर साथियों पानी फेर देना। उसके बाद देखिए साथियों जिसे बुलाया ना गया हो, इसके लिए एक शब्द क्या होता है, देखिए जिसे बुलाया ना गया हो उसको अनाहुत कहा जाता है। क्या कहा जाता है साथियों, उसको अनाहुत कहा जाता है, आप सभी लोग याद रखेंगे। नेक्स्ट नंबर का सवाल है, कह रहे कि खाली जगह को फिल कीजिए, यानी कि कई सौ वर्षों तक भारत के गले में पराधीनता की बेड़ियां पड़ी रही, या यहां पर आएगा पैरों में आएगा, ठीक है, क्या आएगा यहां पर आपसे कुल मिला के पूछा जा रहा है, बताइए। देखिए शरीर में माथे पर नहीं होना चाहिए, ये होना चाहिए कई सौ वर्षों तक भारत के पैरों में पराधीनता की बेड़ियां पड़ी रही, गुलामी की बेड़ियां पड़ी रही। आंसर आपको ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। तो अब बताइएगा साथियों आपने इसमें से कितने क्वेश्चन बिल्कुल सही किए। और अब हम लोग देखेंगे साथियों पूरे के पूरे 20 क्वेश्चन जीके के, जीएस के और करंट अफेयर के। उसके बाद Reasoning को भी हम लोग देखेंगे और मैथ को भी हम लोग यहां पर देखेंगे। चलिए तो इस सवाल की अगर बात करते हैं साथियों, आपके सामने है क्या है कि भारत का राष्ट्रीय गान यानी कि जनगण मन, ये सबसे पहले कहां पर गाया गया? तो मैं कहूंगा कलकत्ता में गाया गया। और कब गाया गया? तो 1911 में गाया गया। इस प्रकार आपका सही जवाब ऑप्शन नंबर बी होगा। उसके बाद देखिए भारत का राष्ट्रीय पंचांग किस संवत पर आधारित है? ठीक है ना, पंचांग की अगर बात करते हैं तो ये तो शक संवत पर आधारित है। ये सवाल आपसे कई बार पूछा जा चुका है। देखिए जो भी आपको यहां पर क्वेश्चन करवाए जा रहे हैं सभी के सभी साथियों टॉप लेवल के एकदम क्वेश्चन है, यानी कि जिनके आने की पूरी पूरी संभावना, ऐसे क्वेश्चंस आपको करवाए जा रहे हैं। और अगर आप वाकई में साथियों तैयारी करना चाहते हैं, सिलेक्शन लेना चाहते हैं, तो मैं कहूंगा क्या मैंने साथियों आपके लिए एक पीडीएफ बनवाई है, इसमें बहुत समय लगा है। SSC GD 2025 के एग्जाम को साथियों क्रैक करने के लिए। देखिए, आपका फरवरी में जो पेपर हुआ था, क्या फरवरी 2024 में जो पेपर हुआ था, क्या आपको उनमें जो क्वेश्चंस आए थे, उनमें जो मैथ के क्वेश्चंस आए थे, उसमें जो Reasoning के, जो हिंदी के, जो जीएस के क्वेश्चंस आए थे, क्या आपको उनका सोल्यूशन या उनका आंसर नहीं मालूम होना चाहिए? बिल्कुल मालूम होना चाहिए, क्योंकि मैं कहूँगा साथियों Reasoning के पूरे पूरे सवाल के कॉन्सेप्ट जो है ना वो यहीं से उठाए जाएंगे, पूरे पूरे मैथ के कॉन्सेप्ट साथियों, क्योंकि अब एसएससी नए क्वेश्चंस नहीं तैयार कर रहा है, वही पुराने जो पिछले एग्जाम्स में ले चुका है ना वही क्वेश्चन साथियों तैयार कर रहा है। तो मेरा मानना है कि साथियों इन क्वेश्चंस को अगर आप तैयार कर लेंगे, इस पीडीएफ को पूरी तैयार कर लेंगे, तो मैथ Reasoning की तो झंझट छोड़िए, तकरीबन 90% यहां से क्वेश्चंस आपके फंसेंगे और हिंदी की भी आपकी बहुत अच्छी तैयारी हो जाएगी और जीएस के भी क्वेश्चन यहां से कई सारे डिक्टो उठाए जाएंगे, ठीक है ना। और सॉल्यूशन के साथ आपको ये पीडीएफ दी जा रही है। कैसे Reasoning का क्वेश्चन होगा, उसके नीचे उसके चार ऑप्शन होंगे और जस्ट उसके नीचे ही उसका पूरा सॉल्यूशन है आसान भाषा में। ऐसा ही मैथ का, ऐसा ही GK GS का, ऐसा ही हिंदी का है, ठीक है ना। तो ये दोनों पीडीएफ आपको, दोनों नहीं बल्कि एक है, दोनों पीडीएफ की अगर बात करें साथियों, एक करंट अफेयर वाली पीडीएफ भी है, तो ये दोनों पीडीएफ सिर्फ पैंतालीस रुपए में आपको दी जा रही है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है SSC GD PDF करके, उस लिंक पर आप क्लिक करेंगे तो आप हमारे व्हाट्सएप पर आ जाएंगे, वहां पर आपको एक क्यूआर कोड दिया जाएगा, उस क्यूआर कोड पर पैंतालीस का पेमेंट करके ये दोनों पीडीएफ आप साथियों प्राप्त कर लेंगे, ठीक है ना। चलिए, तो रण उत्सव की अगर बात करें कि ये किस राज्य में मनाया जाता है, मैं कहूंगा ये तो गुजरात में मनाया जाता है। अगला सवाल है, कह रहे कि इनमें से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान केरल में स्थित है, बताइए। चलिए, तो यहां पर अगर बात करें साथियों कौन सा केरल में स्थित है मुझे बता दीजिए। देखिए एराविकुलम की अगर बात करते हैं, एराविकुलम राष्ट्रीय उद्यान ये कहां पर है, मैं कहूंगा ये केरल में है। बुक्सा राष्ट्रीय उद्यान इनमें से किस राज्य में है, तो बुक्सा राष्ट्रीय उद्यान की अगर बात करते हैं तो ये तो पश्चिम बंगाल में। कहां पर है साथियों, पश्चिम बंगाल में है। भारत का राष्ट्रीय वृक्ष कौन सा है बताइए, तो नीम है, पीपल है, नहीं साथियों बरगद है। क्या भारत का राष्ट्रीय वृक्ष कौन सा है, तो बरगद है। जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर सी है, मैं कहूंगा आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट है। साथियों अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो तुरंत वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर साथियों आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथियों आप सभी लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। क्या कर लीजिए साथियों, सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि समझ लीजिए आधा सिलेक्शन तो आपका सब्सक्राइब करने से ही हो जाएगा। फिर आपको सब्सक्राइब करने के बाद जो भी आपको साथियों वीडियोस दिखती जाए उनको आप लेते जाएं, क्योंकि SSC GD की डेली अब साथियों क्लास होगी, क्योंकि अब आपके समय में क्या बहुत अधिक समय है तो नहीं कह सकता, बहुत अधिक समय नहीं है, हाँ लिमिटेड समय है, इतना समय आपके पास है कि रेगुलर अगर आप आज से तैयारी करेंगे तो मेरा मानना है कि तैयारी आपकी बहुत धुआंधार हो जाएगी। फिर एग्जामिनर की इतनी औकात नहीं रहेगी कि वो क्वेश्चंस तैयार करे और आप ना कर पाओ। यानी कि आपके पास समय लिमिटेड है, एक तरीके से काफी है। अगर इस समय को आपने अच्छे तरीके से नहीं बिताया और अगर अभी भी आप आलस्य में रहे तो फिर सिलेक्शन आपका बहुत मुश्किल हो जाएगा। इसलिए पूरी जान लगा दीजिए, क्योंकि ये आपका अंतिम कोशिश होना चाहिए। अगर आप किसी काम को करते हैं कि ये मेरी अंतिम कोशिश है तो आप अपनी पूरी जान लगा देते हैं। लेकिन अगर आपके मनोमस्तिष्क में ये बात होती है कि भाई इस बार नहीं तो अगली बार हो जाएगा, क्या दिक्कत है, उसके बाद भी एक दूसरा एग्जाम दो महीने बाद उसमें हो जाएगा। नहीं, आपको ये बिल्कुल भी नहीं सोचना है साथियों। अगर आप ऐसा सोचोगे तो आप अपनी तैयारी में ढील आपके ऑटोमेटिक हो जाएगी। ठीक है, चलिए तो पूरी मेहनत के साथ साथियों मैं आपको पढ़ाऊंगा, सिलेक्शन मैं आपको दिला कर रहूंगा। ठीक है, बस आप जो भी मैं आपको पढ़ाऊं उतना पढ़ लेना अच्छे तरीके से, हर एक चीज आपकी कवर हो जाएगी। कह रहे कि भारतीय विज्ञान संस्थान ये कहां पर स्थित है? तो ये साथियों बेंगलुरु में स्थित है। राइट आंसर जिनका ऑप्शन नंबर बी था मैं कहूंगा बिल्कुल करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन सा नगर गंगा नदी के तट पर स्थित नहीं है? देखिए आप सभी जानते हैं कि कानपुर गंगा नदी के तट पर स्थित है, वाराणसी भी गंगा नदी के तट पर स्थित है, पटना भी गंगा नदी के तट पर स्थित है, लेकिन लखनऊ की अगर बात करें तो ये तो गोमती नदी के तट पर स्थित है। तो आपका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए, निम्नलिखित में से किसे पहले द लेडी विलिंगटन पार्क के रूप में जाना जाता था? तो किसको जाना जाता था साथियों? सवाल अगर आपसे पूछ लिया जाए तो मैं कहूंगा जो लोधी गार्डन्स है ना, लोधी गार्डन्स, इसको ही पहले द लेडी विलिंगटन पार्क के रूप में जाना जाता था। अगला सवाल है कह के फोर्ट विलियम ये कहां पर स्थित है? तो फोर्ट विलियम ये कहां पर स्थित है? पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता में फोर्ट विलियम स्थित है। उसके बाद देखिए महाराजा रणजीत सिंह गोल्ड कप ये किस खेल से संबंधित है? यानी कि किस खेल में जीतने पर, मैं कहूंगा हॉकी के खेल में जीतने पर महाराजा रणजीत सिंह गोल्ड कप दिया जाता है। आंसर अगर आपका है बी के साथ, मैं कहूंगा आंसर बिल्कुल सही है। अब उसके बाद देखिए महाराजा, ये तो रिपीट क्वेश्चन हो गया। उसके बाद देखिए दिल्ली में जो स्थित कुतुब मीनार है इसमें कितनी मंजिल है? देखिए इसमें पांच मंजिल है। कितनी मंजिल है? पांच मंजिल है। और पांचवी मंजिल का निर्माण किसने करवाया था साथियों? फिरोज शाह ने पांचवी मंजिल का निर्माण करवाया था। यह भी आप लोगों को याद रखना है। अब उसके बाद देख लीजिए, कहा जा रहा है यहां पर आपसे, कह रहे कि नियमित मुद्रा जारी करने वाला और दिल्ली को अपने साम्राज्य की राजधानी घोषित करने वाला पहला सुल्तान कौन सा था? तो उसका नाम था इल्तुतमिश। यानी कि इल्तुतमिश ये नियमित मुद्रा जारी करने वाला और दिल्ली को अपने साम्राज्य की राजधानी घोषित करने वाला पहला सुल्तान था। आंसर आपका डी के साथ जाएगा। सभी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यहां से साथियों हूबहू आप अपने एग्जाम में क्वेश्चंस देखेंगे, इसलिए आपको बहुत मन से पढ़ना होगा, बहुत अच्छे से पढ़ना होगा। आपका सिलेक्शन तो बहुत आसान मैं कर दूंगा। चलिए, कहने के निम्नलिखित में से कौन भारत की प्रथम महिला शासिका थी? तो आपने बहुत जानते होंगे साथियों, बहुत बार आप पढ़ चुके होंगे, रजिया सुल्तान ये भारत की पहली महिला शासिका थी। स्वतंत्र भारत के पहले और अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल का नाम क्या था? तो इनका नाम चक्रवर्ती राजगोपालाचारी था, यानी कि इनका नाम साथियों सी राजगोपालाचारी था। चलिए, तारों का ऐसा समूह जिसको उसकी आकृति से पहचाना जाता है, इसको क्या कहा जाता है? तो इसको तारामंडल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तारामंडल कहा जाता है।
किसे प्रधानमंत्री के प्रधान सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है? तो आप लोग ध्यान रखेंगे अभी हाल फिलहाल में ही पीके मिश्रा को प्रधानमंत्री का प्रधान सचिव नियुक्त किया गया है। अगला सवाल है कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के नए कार्यवाहक अध्यक्ष साथियों कौन बने हैं? तो कौन बने हैं? विजया भारती सयानी इनका नाम है और ये राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के नए कार्यवाहक अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं। अब उसके बाद देखिए, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने युवा उद्यम विकास अभियान योजना का शुभारंभ किया है? तो किस राज्य ने किया है ये आपसे यहां पर पूछा जा रहा है साथियों, आप लोग ध्यान रखेंगे उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा किया गया, यानी कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने युवा उद्यम विकास अभियान योजना का शुभारंभ किया है। अगला सवाल है आपकी स्क्रीन पर। तो अब आपके सामने साथियों Reasoning के क्वेश्चन शुरू हो चुके हैं। बहुत ज्यादा नहीं साथियों, Reasoning के एकदम दस टॉप लेवल के क्वेश्चंस हम लोग देखेंगे और मैथ की अगर बात करें, मैथ के भी दस टॉप लेवल के क्वेश्चंस देखेंगे। ये समझ लीजिए पूरी Reasoning और पूरी मैथ के एकदम टॉप लेवल के ये क्वेश्चंस होंगे। तो इन सभी क्वेश्चंस को देखिएगा और ट्राई कीजिएगा, देखिएगा कि कितना आपका स्कोर है, कम से कम छह सात का तो होना चाहिए। देखिए उस सही विकल्प का चयन करें जो दिए गए शब्दों का तार्किक और सार्थक क्रम है, यानी कि सबसे सबसे पहले साथियों क्या होना चाहिए। सबसे पहले की जब हम साथियों यहां पर बात करते हैं तो सबसे पहले क्या होता है? सबसे पहले फूल होता है, अंकुर होता है, ठीक है ना, या सबसे पहले मतलब आपको बताने कि आखिर होता क्या है। तो सबसे पहले साथियों बीज होता है, तो बीज डालेंगे ना, ठीक है, बीज डालेंगे उसका क्या बनेगा, बीज डालेंगे उसका अंकुर बनेगा, बीज डालेंगे साथियों उसका अंकुर बनेगा। बीज है पांचवें पर और अंकुर कहाँ गया, अंकुर है साथियों दूसरे पर, ठीक है। आप बीज डालेंगे उसके बाद वो अंकुर बन जाएगा, उसके बाद साथियों पौधे की शुरुआत हो जाएगी, पौधे की शुरुआत हो जाएगी तो साथियों ये पौधा आपका हो गया, ठीक है ना, पौधे की शुरुआत हो जाएगी। उसके बाद फल बनेगा या फूल बनेगा। अब यहां पर मामला फंसता है, पहले फूल बनेगा, क्या पहले साथियों फूल बनेगा और उसके बाद बनेगा फल, उसके बाद क्या बनेगा, फल बनेगा। तो फूल बनेगा साथियों पहले एक हो जाएगा और फिर फल बनेगा यानी कि तीन हो जाएगा। तो आपको देखना है कि ये क्रम कहां पर है, पांच दो चार, तो पांच दो चार एक और तीन कहां पर है, ऑप्शन नंबर बी में है। तो आपका right answer option number B के साथ चला जाएगा। उसके बाद देखिए अगला सवाल है, यहां पर अगर बात करें नंबर सीरीज वाला सवाल है, देखिए चौंतीस है, फिर सैंतीस है, उसके बाद साथियों बयालीस है, फिर उनचास है, उसके बाद साठ है, उसके बाद तिहत्तर है, उसके बाद नब्बे है। आपको बताने कि अगला नंबर यहाँ पर कौन सा होगा। चलिए तो इसको भी हम लोग देख लेते हैं, एक बार ट्राई करते हैं। यहाँ पर साथियों कितना बड़ा है, तीन बड़ा है। सैंतीस से अगर बयालीस हुआ है तो मैं कहूंगा पांच बड़ा है, बयालीस से अगर उनचास हुआ है तो साथियों सात बड़ा है, और उनचास से साठ हुआ है तो ग्यारह बड़ा है, और यहां पर साथियों कितना तेरह बढ़ गया, और तिहत्तर से अगर नब्बे करेंगे तो लगभग लगभग हाँ सत्रह बढ़ जाएगा। अब आपको बताने के नब्बे में क्या ऐड करें कि हमें आंसर मिल जाए। देखिए यहां पर तीन से पांच, पांच से सात, सात से ग्यारह, तेरह, सत्रह, ये आपको साथियों अभाज्य संख्याएं नहीं लग रही है, यानी कि जितना जितना बढ़ रहा है ये अभाज्य संख्या नहीं, बिल्कुल साथियों। तो सत्रह के बाद अगली अभाज्य संख्या उन्नीस होगी, यानी कि नब्बे और उन्नीस कितनी होगी, मैं कहूंगा एक सौ नौ होगी। तो क्या एक सौ नौ आपका आंसर होगा? बिल्कुल एक सौ नौ ही आपका बिल्कुल सही और बिल्कुल सटीक जवाब हो जाता भाई। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अगला सवाल है, कह रहे कि उन पासे का चयन कीजिए। ये बहुत शानदार क्वेश्चन, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। इसको मैं थोड़ा सा साथियों बड़ा कर देता हूं, थोड़ा जूम आपके लिए यहां पर कर देता हूं। चलिए देखिए सवाल को, कहा जा रहा है क्या आपसे साथियों कहा जा रहा है, यहां पर मैं आपको समझाऊंगा बहुत शानदार तरीके से। कहने के उस पासे का चयन करें जिन्हें दिए गए पत्रक यानी कि शीट को रेखाओं के अनुसार मोड़कर बनाया जा सकता है। ये ये आपके सामने ओपन पासा है, क्या ये खुला हुआ पासा है। कह रहे कि अगर इस पासे को मोड़ फोल्ड कर दिया जाए, क्या जैसे पासा होता है ना, इसको अगर वैसा कर दिया जाए तो आपको ये बताने कि कैसा पासा दिखाई देगा, जैसे ए में है, जैसे बी में है, जैसे सी में है या जैसे डी में है। इतनी सी बात आपको साथियों यहां पर बताना है बस। देखिए देखिए आप ये पता कैसे पहचान कर पाएंगे। अब हम सबसे पहले ये देखते हैं कि क्या ये वाला पासा बन पाएगा, इसका चुनाव कैसे करेंगे। देखिए यहां पर है पी, और P कहां पर है, P साथियों यहां पर है। P का विपरीत पता क्या है, P का विपरीत R है, तो यहां पर R सामने नहीं होना चाहिए, नहीं है, कोई दिक्कत नहीं। अब S को देखिए, S का विपरीत क्या है, S का विपरीत है साथियों Q। अब यहां पर Q भी नहीं होना चाहिए, बिल्कुल नहीं है, हो गया। T की बात करें, T का विपरीत क्या है, U है, तो यहां पर U भी नहीं, यानी कि मैं कहूंगा ये वाला पासा बन सकता है, ठीक है, ये वाला पासा बन सकता है। अब ऑप्शन नंबर बी वाले को भी देख लेते हैं कि ये बन सकता है या ये नहीं बन सकता है। कह रहे हैं कि यहां पर R है, तो R का विपरीत पता क्या है, R का विपरीत साथियों P है, तो यहां पर P नहीं है, बिल्कुल। T की बात करें, T का विपरीत U है, यहां पर U भी नहीं है, ठीक है। U की बात करें, Q की बात करें, Q का विपरीत S है, तो ये भी S भी यहां पर नहीं है, मैं कहूंगा ये वाला भी बन सकता है, ठीक है ना, ये वाला भी बन सकता है। अब ऑप्शन नंबर C वाले को टिक करते कि ये बन सकता है, नहीं। कह रहे कि Q यहां पर है, Q का विपरीत S है, तो S यहां पर नहीं होना चाहिए, मतलब एक होना चाहिए, उसका विपरीत नहीं होना चाहिए। अगर विपरीत नहीं है तो उसका पासा बन सकता है। U की बात करें, U का विपरीत साथियों T है, तो यहां पर U का विपरीत T भी नहीं होना चाहिए, बिल्कुल। R की बात करें, R का विपरीत P है, तो यहां पर P भी नहीं, यानी कि ये वाला भी पासा बन सकता है। ऐसे तो भाई चारों बन जाएंगे। चौथे वाले को भी साथियों चेक कर लेते हैं एक बार। देखिए R है, R का विपरीत क्या है, P है, तो यहां पर P नहीं है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। S की बात करें तो S का विपरीत क्या है, S का विपरीत साथियों Q है, S का विपरीत Q है, यहां पर नहीं, ठीक है। U की अगर बात करते हैं साथियों, U की अगर बात करें, U का विपरीत क्या है, T है, तो क्या ये भी बन जाएगा साथियों एक तरीके से, ये तो।
तो लेकिन ऐसा यहाँ पर ऑप्शन नंबर है नहीं है। हाँ बिल्कुल साथियों है ऑप्शन नंबर डी। एक बार और इसको साथियों ट्राई कर लेते, एक बार और देख लीजिए इसको क्या लिखा हुआ है यहाँ पर, एस लिखा है, एस का विपरीत क्यू होता है, तो क्यू यहाँ पर नहीं है, ठीक है। यू की बात करें साथियों, यू का विपरीत क्या होता है, यू का विपरीत साथियों टी है, तो यहाँ पर टी भी नहीं है। आर की अगर बात करें तो साथियों आर का विपरीत पी है, ठीक है ना, आर का विपरीत पी है वो भी नहीं, यानी कि ये भी बन जाएगा। आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा, यानी कि ए बी सी डी ये सारे पासे बन सकते हैं इनसे। तो इस प्रकार जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर सी के साथ है मैं कहूंगा बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए अगला सवाल है, कह रहे कि कथन है और यहाँ पर साथियों निष्कर्ष है। अब कथन में क्या कहा गया है इसको एक बार आप लोग देख लीजिए। कह रहे हैं कि सभी नेता पुरुष है, तो मान लेते हैं साथियों ये क्या आपके हो जाएंगे, ये आपके साथियों नेता हो जाएंगे। ये कौन हो जाएंगे, ये नेता हो गए, ठीक है ना, ये नेता हो कह रहे कि सभी नेता, सभी नेता कौन है, सभी नेता साथियों पुरुष हो गए, तो सभी नेता यहाँ पर पुरुष हो गए। अब कह रहे हैं कि कुछ विद्यार्थी नेता हैं, कुछ विद्यार्थी नेता हैं, तो इसको साथियों कैसे बनाया जाएगा, कुछ विद्यार्थी नेता यानी कि कुछ ऐसे करके साथियों हमें बनाना पड़ेगा। क्या, कुछ विद्यार्थी कौन हो जाएंगे, कुछ विद्यार्थी आपके नेता हो जाएंगे, तो ये आपका साथियों बनेगा। अब निष्कर्ष को जरा पढ़िए और मुझे बताइए कौन सा निष्कर्ष सही है कौन सा गलत है। कहने कि कुछ विद्यार्थी पुरुष हैं, कुछ विद्यार्थी पुरुष हैं, ये बात तो बिल्कुल सही है, इतने विद्यार्थी पुरुष हैं ये वाला सही है। सभी नेता विद्यार्थी हैं, भाई सभी नेता विद्यार्थी कैसे हो सकते हैं? हाँ सभी नेता नहीं, कुछ नेता विद्यार्थी हो सकते हैं, लेकिन सभी जो लगा है ना ये गलत हो जाएगा। इसलिए मैं कहूंगा केवल निष्कर्ष एक पालन करता है, और ऐसा कहां पर लिखा हुआ है, ऐसा आपका ऑप्शन नंबर बी में लिखा हुआ है। अब उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का साथियों सवाल आपकी स्क्रीन पर है, इस सवाल को देखिए और मुझे बता दीजिए कि आपका राइट आंसर यहां पर किस ऑप्शन के साथ जाएगा। कह रहे हैं कि अब देखिए इस टाइप वाला सवाल है, इस टाइप वाले सवाल को कैसे करेंगे, आर खाली जगह एक्स एल खाली जगह क्यू खाली जगह। अब देखिए क्यू के बाद साथियों दो बार यहां पर खाली जगह है, क्या अगर बात करते हैं साथियों क्यू के बाद की दो बार खाली जगह है, ये एक हो गई और ये साथियों दो हो गई। एक्स के बाद एक खाली जगह है और फिर क्यू आ गया, उसके बाद एक खाली जगह, ई के बाद एक खाली जगह, एल पी के बाद एक खाली जगह और ये। तो कुल मिला के आपको काउंट करना है कि आखिर कितने लेटर यहाँ पर हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह, यानी कि अट्ठारह है। तो मैं कहूंगा साथियों छः छः का पेयर बन रहा होगा, छः छः का पेयर बनना देख लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, तो ये अलग हो गया यहाँ से, एक दो तीन चार पाँच छः ये अलग हो गया, और एक दो तीन चार पाँच छः अलग हो गया। अब साथियों छः छः का क्या बन रहा है एक बार इसको हम लोग ट्राई कर लेते हैं। देखिए सबसे शुरू में आर है और अंत में क्यू है, तो शुरू में साथियों आर हो जाएगा और अंत में क्यू हो जाएगा। अब अंत में देखिए क्या है, एल पी क्यू है, तो यहां पर एल की कमी है साथियों, एल आ जाएगा, ठीक, एल पी क्यू हो गया। और शुरू में साथियों क्या था, आर ई था, तो यहां पर साथियों आर हो जाएगा और ई हो जाएगा।
यहाँ पर ई की कमी है, क्यू से पहले क्या है, पी है, तो यहाँ पर पी आ जाएगा। अब देख लीजिए आपने अपने पेन से क्या क्या लिखा हुआ है। आपने अपने पेन से साथियों ई लिखा है, आपने अपने पेन से पी लिखा है, आपने आर लिखा है, आपने ई लिखा है, आपने एल लिखा है, आपने फिर आर लिखा है, फिर आपने क्यू लिखा हुआ है। तो ऐसा कहाँ लिखा हुआ है साथियों, ई पी आर ई, उसके बाद साथियों एल आर, ठीक है ना। अच्छा यहाँ पर ये रह गया, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर आर ई के बाद क्या है, एक्स है, तो यहाँ पर एक्स आ जाएगा, यानी कि साथियों क्या आर के बाद एक्स आ जाएगा और क्यू आ जाएगा। ऐसा ऑप्शन नंबर साथियों डी में मुझे नजर आ रहा है और ये क्या होगा, ये आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा भाई। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। चलिए साथियों अब उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट नंबर का सवाल है आपके स्क्रीन पर। इस सवाल को देखिए और मुझे बताइए कि आपका राइट आंसर क्या हो सकता है। देखिए चलिए यहां पर अगर बात करें करें कि A B C D E F एक सीधी पंक्ति में क्षैतिज पंक्ति में उत्तर की ओर मुख करके बैठे। कितने लोग हैं, छह लोग हैं, तो हम बना लेते हैं एक दो तीन चार पाँच छः, छह लोगों के साथ हमने जगह बना ली बैठने के लिए, ठीक है। कह रहे कि सभी का मुख उत्तर की तरफ, सभी का मुख उत्तर की तरफ है। उसके बाद कहने के ई और सी के बीच चार व्यक्ति बैठे हैं, डी ए और एफ के बीच में है, ठीक है। अभी हम नहीं, अभी हम डिसीजन नहीं कर सकते कि हम ई और सी के बीच में चार व्यक्ति तो छोड़ देंगे, लेकिन ये बैठेंगे कहां पर। डी और एफ यहां इसको भी नहीं बैठा सकते। कहने के ए ई के दाईं ओर ठीक बगल में बैठा है। अब आप ई के ई को कहीं पर बैठा दो, मान लीजिए कहीं पर भी आप साथियों बैठा सकते हो। मान लीजिए साथियों आपने ई को यहां पर बैठा दिया, कह रहे कि ई के दाएं ओर ठीक बगल में बैठा है ए, तो ए कहां पर साथियों बैठेगा, जाहिर सी बात है ए यहां पर बैठेगा, ठीक। अब ई और एफ आपको मिल गया। अब देखिए यहां से आप थोड़ा सा निकाल सकते हो, यानी कि ई और सी के बीच में चार व्यक्ति बैठे हैं, तो ये ई अगर यहां पर है तो सी मेरे ख्याल से कितना होगा, एक दो तीन चार, चार तो यही हो गए। एक काम करो, एक इधर को बढ़ा लो और एक इधर को खत्म कर दो, इसको डिलीट मार दो, ठीक। अरे भाई टोटल छह लोग थे, छह लोग अभी भी हैं, तो ये क्या हो जाएगा, सी यहां पर आ जाएगा और ई और सी के बीच में चार व्यक्ति बैठे, एक दो तीन चार बैठे हैं बिल्कुल। कह रहे कि ए और एफ के बीच में डी है, तो ए और एफ के बीच में कौन हो जाएगा, डी हो जाएगा, ठीक है। कह रहे ई के दाईं ओर ठीक बगल में बैठा है ए, तो ये भी बिल्कुल सही है। अब बचा कौन, देखिए ए, अच्छा यहाँ पर बी बचा है तो बी भी आ जाएगा। एफ के दाएं ओर ठीक बगल में कौन बैठा है, तो एफ के दाएं ओर ठीक बगल में बी बैठा है, तो क्या बी आंसर होगा? बिल्कुल साथियों आपका आंसर यहां पर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर नहीं बल्कि ऑप्शन सी होगा, आंसर आपका बी होगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का सवाल है, कहा जा रहा है कि एक विशिष्ट कूट भाषा में एफ आर आई यानी कि फ्राई को 147 लिखा जाता है, क्रॉप यानी कि सी आर ओ पी को 208 लिखा जाता है, तो M U S I C यानी कि म्यूजिक को साथियों क्या लिखा जाएगा। अब यहां पर आपको लॉजिक पहचानना है, जैसे कि एफ होता है 6 पर, आर होता है 18 पर, वाई होता है 25 पर, तो 6 18 25 से एक कैसे बनाया गया है। उसी प्रकार तीन अट्ठारह पंद्रह सोलह से दो सौ आठ कैसे बनाया गया, इसको थोड़ा सा अगर हम कोशिश करें, इसको सबसे पहले एक बार जोड़ कर आप देखिए तो कितना हो जाएगा साथियों, जोड़ने पर यह कितना हो जाएगा, ठीक, ये 24 हो जाएगा। 24 और 25 कितना होता है साथियों, आपका उनचास होता है। तो उनचास की गुणा अगर हम एक सौ सैंतालीस बनाना है, अगर हम उनचास की गुणा तीन से कराते हैं तो एक सौ सैंतालीस हमें मिल जाता है। क्या ये लॉजिक यहां पर भी लगा हुआ है? कोई दिक्कत नहीं, एक बार चेक कर लीजिए। ये सी तीन पर होता है, आर अट्ठारह पर होता है, इक्कीस हो जाएगा, ठीक है, ये आपका 21 हो गया, ओ 15 पर होता है, पी आपका 16 पर होता है, इसको कैलकुलेट कर लीजिए तो ये साथियों 12 हो जाएगा, ठीक, ये बावन हो जाएगा। क्या बावन की गुणा साथियों तीन से कराएंगे तो 208 तो नहीं लग रहा है, क्या लग रहा है? नहीं लग रहा है। ऐसा तो नहीं साथियों, यहां पर तीन लेटर थे तो इसकी गुणा तीन से कराई गई, यहां पर चार लेटर है तो इसकी गुणा चार से कराई जाएंगी। बिल्कुल साथियों ये हो सकता है, तो इसकी गुणा हम चार से कराते हैं तो कितना आ जाएगा, चार दूना आठ आ जाएगा, ठीक है, और चार पंजे बीस। बिल्कुल साथियों दो सौ आठ हमें मिल गया, यानी कि लॉजिक हमें पता करना था, लॉजिक हमें अब मिल चुका है, अब हमें किसी चीज की दिक्कत परेशानी नहीं होगी। यानी कि यहां पर क्या कहा गया, सबको इरेज कर दीजिए, लॉजिक आपको ध्यान है ना, बस। यहां पर साथियों ये आपका तेरह पर होता है, एम यू इक्कीस पर होता है, एस उन्नीस पर होता है, आई नौ पर होता है, सी तीन पर होता है। इनको आप टोटल कर लीजिए और एक दो तीन चार पांच, पांच से आप गुणा कर लीजिए, आपका आंसर आपके सामने आ जाएगा। कैसे प्लस करोगे, देखिए ये आपका कितना हो जाएगा, उन्नीस और नौ कितना हो जाएगा, अट्ठाईस हो जाएगा, अट्ठाईस तीन इकतीस हो जाएगा। अब इकतीस को तेरह को इक्कीस को जोड़ लो साथियों, चार ये पांच हो गया, ये आपका कितना हो जाएगा चार पाँच छह, यानी कि पैंसठ हो जाएगा। तो पैंसठ की गुणा पांच से करा दीजिए, पांच पंजे पच्चीस हो गया, छह पंजे तीस और दो साथियों बत्तीस हो जाएगा, यानी कि तीन सौ पच्चीस आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। और ये कौन से ऑप्शन में है साथियों, मैं कहूंगा ऑप्शन नंबर बी वाले में है ये। उसके बाद देखिए कहा जा रहा है कि एक पिता और उसके पुत्र की वर्तमान आयु का योग अट्ठावन वर्ष है। यानी कि क्या कहा गया साथियों, एक पिता है और उसका क्या, एक उसका पुत्र है, उनके दोनों की आयु कितनी है, उनकी आयु का योग अट्ठावन वर्ष है। और चार वर्ष पहले की बात की गई, चार वर्ष पहले उनकी आयु का अनुपात चार अनुपात एक था। कितना था साथियों, अगर चार एक्स था या और एक्स था, ये भी हम लोग कह सकते हैं। तो पिता की वर्तमान आयु आपसे यहाँ पर पूछी जा रही है, बहुत ध्यान से देखिएगा और मुझे बताइएगा। देखिए ये क्या है साथियों, चार एक्स क्या है, ये पिता की आयु है, ठीक है, और ये क्या है साथियों, ये आपकी पुत्र की आयु है। अगर ये पिता की आयु है और चार वर्ष पूर्व कह रहे हैं, तो अगर हम साथियों वर्तमान समय की निकालेंगे तो इसमें चार प्लस करेंगे, चार प्लस कर दिया। अब देखिए चार प्लस कर दिया। अब देखिए साथियों ये पुत्र की आयु है, पुत्र की आयु है, इसको भी जोड़ दिया हमने, ये पुत्र की आयु है और ये भी चार वर्ष पहले की बात की गई है साथियों। अगर हम वर्तमान समय की अगर बात करते हैं, ये चार वर्ष पहले का अनुपात है। अब भाई इस अनुपात को वर्तमान समय का अनुपात में बदलने के लिए चार चार वर्ष प्लस करेंगे तो इसमें भी चार चार प्लस प्लस कर देंगे। तो अब ये साथियों आयु कितनी हो जानी चाहिए, ये अट्ठावन वर्ष आयु हो जानी चाहिए। अरे भाई ये पिता की चार वर्ष पहले की उम्र है, चार प्लस कर दिया पिता की वर्तमान आयु, ये पुत्र की वर्तमान आयु, का टोटल योग कितना है, अट्ठावन वर्ष है, तो बराबर अट्ठावन हो जाएगा। चार एक्स प्लस एक्स पाँच एक्स हो जाएगा, प्लस आठ हो जाएगा, बराबर अट्ठावन हो जाएगा, यानी कि पाँच एक्स बराबर कितना हो जाएगा, अट्ठावन में से आठ जाएगा, ये आठ उधर चला जाएगा तो पाँच बचेगा, एक्स बराबर कितना आ जाएगा साथियों, एक्स आ जाएगा। तो पिता की वर्तमान आयु अभी चार एक्स है, कितनी है साथियों, पिता की वर्तमान आयु कितनी है साथियों, चार। अच्छा ये चार एक्स तो चार वर्ष पहले की थी, ठीक है। अगर x बराबर 10 है और 4x की अगर बात करें यानी कि 40 वर्ष जो निकलेगी वो 4 वर्ष पहले की आयु इतनी थी, तो वर्तमान समय में कितनी होगी, 4 और जोड़ दीजिए, यानी कि 44 वर्ष पिता की आयु हो जाएगी और ये वर्तमान उम्र हो जाएगी। आंसर आपका अगर है ऑप्शन नंबर डी, मुझसे पहले था आंसर ऑप्शन नंबर डी, तो मैं कहूंगा आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए अगला सवाल है, कहा जा रहा है साथियों चौदह है, उसके बाद उनतीस आ गया, उसके बाद सत्तावन आ गया, उसके बाद 115 आ गया, उसके बाद दो सौ उनतीस आ गया। तो आपको बताने कि अगला नंबर यहां पर क्या हो सकता है। तो बहुत अच्छे तरीके से साथियों देखिए इस सवाल को और मुझे बता दीजिए आंसर आपका क्या होगा। देखिए चौदह से उनतीस हुआ है, अगर हम इसकी गुणा ऐसा करें दो से कराएं, चौदह दूना अट्ठाईस और एक जोड़ दें तो हमें उनतीस मिल जाएगा। अगर हम साथियों उनतीस दूना कितना होता है, अट्ठावन होता है, एक इसमें से अगर हम माइनस कर दें तो हमें सत्तावन मिल जाएगा। सत्तावन की अगर साथियों गुणा हम दो से करेंगे तो कितना हो जाएगा, देख लीजिए एक बार, सत्तावन दूना कितने हो जाएंगे, सात दूना चौदह, दस, एक सौ चौदह हो जाएंगे। अब साथियों क्या करना है, देखिए एक हमें इसमें प्लस कराना पड़ेगा, यानी कि दो से गुणा की एक प्लस किया, दो से गुणा की एक माइनस किया, फिर दो से गुणा की एक प्लस किया। अब फिर से साथियों इसमें दो से गुणा करेंगे और एक माइनस कर देंगे तो दो सौ उनतीस आ जाना चाहिए, और उसके बाद फिर दो से गुणा करेंगे और एक प्लस कर देना चाहिए, यानी कि हमें ज्ञात करना है कि दो सौ उनतीस की गुणा दो से कराइए, नौ दूना अट्ठारह हो गया, दो दूना चार एक पाँच हो गया, दो दूना चार हो गया, इसमें एक प्लस कराना है, यानी कि चार सौ उनसठ क्या कहीं ऑप्शन में अगर है तो यही आपका आंसर मैं कहूंगा बिल्कुल ऑप्शन में ऑप्शन नंबर बी वाले में है, तो आपका right answer option number B के साथ जाएगा भाई। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। चलिए साथियों अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का सवाल है आपकी स्क्रीन पर, कह रहे कि सात सौ, ठीक है, सात को अगर तीन सौ बयालीस बना दिया गया है, क्या अगर सात को साथियों यहां पर तीन सौ बयालीस बना दिया गया है तो आपसे पूछा यह जा रहा है कि नौ से यहां पर कौन सा नंबर बन सकता है, बताइए। देखिए आप सभी को पता है साथियों सात का क्यूब कितना होता है, तीन सौ तैंतालीस होता है, एक घटाया तो गया है। नौ की अगर बात करते हैं साथियों नौ का क्यूब कितना होता है, सात सौ उनतीस होता है, तो एक घटाएंगे यानी कि सात सौ अट्ठाईस आ जाना चाहिए, तो सात सौ अट्ठाईस आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला सवाल देखिए आपकी स्क्रीन पर है, देखिए और बताइए राइट आंसर आपका यहां पर साथियों क्या हो सकता है। चलिए तो ये Reasoning के क्वेश्चन यहां तक हो गए। अब 10 साथियों टॉप लेवल के हम लोग क्वेश्चन देख लेंगे, किसके, मैथ के। चलिए तो मैथ का पहला सवाल है, कह रहे कि दो संख्याएं हैं सात अनुपात ग्यारह के अनुपात में, उनका लघुत्तम समापवर्त यानी कि एलसीएम तीन सौ पचासी है, तो उनमें से छोटी संख्या क्या होगी, उनमें से छोटी वाली संख्या क्या होगी, ये आपसे पूछी जा रही है। देखिए दो संख्या है, एक संख्या सात एक्स और दूसरी संख्या ग्यारह एक्स है, अगर हम ये माने, ठीक है। तो अगर हम साथियों क्या सात एक्स का, क्या सात एक्स का और ग्यारह एक्स का, इन दोनों संख्या का साथियों एलसीएम अगर हम ज्ञात करें, क्या एलसीएम इनका अगर ज्ञात करें तो साथियों सात की ग्यारह से करेंगे सतहत्तर आ जाएगा, यानी कि सतहत्तर एक्स इनका क्या हो जाएगा, एलसीएम हो जाएगा, ठीक है ना। अब यहां पर एलसीएम आपको दे रखा है तीन सौ पचासी, यानी कि सतहत्तर एक्स की वैल्यू क्या है, तीन सौ पचासी है। तो x की वैल्यू साथियों बहुत आराम से निकल आएगी। देखिए ये 11 से कट करें, 11 सत्ते सतहत्तर हो जाएगा, 11 तिया तैंतीस हो जाएगा और 11 पंजे पचपन हो जाएगा, ठीक है, सात एकम सात, सात पंजे पैंतीस हो जाएगा। तो x की वैल्यू जो निकल के आएगी वो पांच निकल कर आएगी, ठीक है ना। अब कह रहे हैं कि छोटी वाली संख्या क्या होगी, छोटी वाली संख्या सात एक्स है, ग्यारह एक्स थोड़ी ना है, सात एक्स है, तो एक्स बराबर पांच है, यानी कि पांच गुणा सात कितना हो जाएगा, पैंतीस हो जाएगा। तो पैंतीस आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगर पूछता बड़ी वाली संख्या क्या है तो 11 गुणा पांच हमें करना पड़ता, तो साथियों पचपन आपका आंसर होता। उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का सवाल है, देखिए ये क्वेश्चन साथियों अच्छे लेवल का है और ये क्वेश्चन साथियों मुझे अच्छा लगा, तो इस क्वेश्चन को देखिएगा और बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। कहा जा रहा है, एक बार देख लेते हैं साथियों, ये मैंने पेन ले लिया अपना, चलिए कहने कि अपनी सामान्य चाल की छह बटे सात चाल से चलने पर एक व्यक्ति को 10 मिनट की देरी हो जाती है। उस व्यक्ति को अपनी सामान्य चाल से उसी दूरी को तय करने में कितना समय लगेगा। देखिए अगर हम मान ले, क्या हम मान ले साथियों, उनकी चाल, क्या उनकी चाल छह बटे सात, यानी कि अगर पहले चाल सात थी और फिर चाल छह हो जाती है तो 10 मिनट की देरी हो जाती है। अब चाल का उल्टा एक तरीके से साथियों समय हो जाएगा, यानी कि अगर, ठीक है ना, अगर मान लीजिए ये ए है ये बी है, यानी कि ए की चाल सात है और बी की चाल छह है, तो ए इतनी इतनी दूरी तय करने में साथियों कितना समय लेगा, छह लेगा और ये सात लेगा, उल्टा हो जाता है एक तरीके से, ठीक है ना। यानी कि पहले अगर साथियों सात किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रहा था, फिर उसने अपनी चाल छह किलोमीटर प्रति घंटा कर दी, तो कहा गया है कि दस मिनट की देरी हो जाती है। लेकिन यहां पर समय का जो दे रखा है ना, छह एक्स और सात एक्स, इसमें समय का अंतर जो दे रखा है वो साथियों दस मिनट, यानी कि एक्स बराबर साथियों दस मिनट है। तो हम कहेंगे पहले अगर उसको साठ मिनट लग रहे होंगे तो बाद में उसको साथियों सत्तर मिनट का समय लगेगा, ठीक है ना, सत्तर मिनट का समय लगेगा जब वो अपनी चाल घटाकर इतनी कर लेगा। पहले अगर सात की स्पीड से चल रहा है तो वो साठ मिनट में वही दूरी तय कर लेगा, लेकिन जब वो अपनी चाल घटा देगा, छह से चलेगा, तो वो सत्तर मिनट लेगा, यानी कि दस मिनट एक्स्ट्रा लेगा। तो पूछा क्या जा रहा है कि उस व्यक्ति को अपनी सामान्य चाल से उसी दूरी को तय करने में कितना समय लगता था, तो साथियों कितना समय लगता था, तो मैं कहूंगा साठ मिनट लगते थे, ये सामान्य चाल थी उसकी।
ये सामान्य चाल थी, बाद में तो उसने कम करी है चाल, पहले वाली सही थी, पहले ज्यादा तेज चलती थी। तो मैं कहूंगा 60 मिनट बोले तो एक घंटा आपका यहां पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए अगले नंबर का सवाल है आपकी स्क्रीन पर, देखिए और बताइए राइट आंसर आपका यहां पर क्या होगा। बढ़िया क्वेश्चन है ये भी। कह रहे हैं कि रूमी एरिका द्वारा अर्जित वेतन से 40% अधिक वेतन अर्जित करता है। चार्ल्स एरिका द्वारा अर्जित वेतन से 60% अधिक वेतन अर्जित करता है, मतलब पाता है, अर्जित करने का मतलब पाना होता है। चार्ल्स के द्वारा अर्जित वेतन रूमी द्वारा अर्जित वेतन से कितने प्रतिशत अधिक है? क्या है सवाल में? कुछ नहीं है साथियों, सिर्फ डरावना ये सवाल लग रहा है, बाकी सवाल में कुछ है नहीं। कितने लोग हैं? तीन लोग हैं, एक रूमी है और एक कौन है साथियों? एरिका है, और कौन है साथियों? रूमी हो गई, एरिका हो गई, और कौन हो गए? ये चार्ल्स हो गए, तो ये चार्ल्स हो गए। चलिए कोई दिक्कत नहीं, यहां तक कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल बहुत बढ़िया। अब यहां पर कहा गया है कि रूमी एरिका के द्वारा अर्जित वेतन से 40% अधिक लेती है, यानी कि रूमी जो है ना, ठीक है, रूमी जो मान लीजिए एरिका की अगर वेतन 100 है तो रूमी इसे 40% अधिक ले रही है, यानी कि ये 140 ले रही है। उसके बाद कह रहे हैं कि चार्ल्स एरिका द्वारा अर्जित वेतन से सात साठ प्रतिशत अधिक लेती है, तो एरिका की अगर 100 है तो इसकी 160 हो जाएगी, 60 अधिक ले रही है। तो कह रहे हैं कि चार्ल्स द्वारा अर्जित वेतन, चार्ल्स द्वारा अर्जित वेतन रूमी द्वारा अर्जित वेतन से कितना प्रतिशत अधिक है? मैं कहूंगा 20 अधिक है, तो 20 को प्रतिशत में बदल लो, तो 20 को प्रतिशत में बदलेंगे, गुणा 100 लगाएंगे, और 20 अधिक है तो किससे अधिक है साथियों? 140 से अधिक है, तो 140 नीचे आ जाएगा। 20 एकम 20, 20 सत्ते 170। अब 100 की भाग साथियों 7 से होना है, कोई दिक्कत नहीं, कर लेंगे। 7 एकम 7 हो जाएगा, 3 जाएगा, ये 30 हो जाएगा, ठीक है ना। सात चौक कितने हो जाएंगे? सात चौक आपके 28 हो जाएंगे, 2 जाएगा, पॉइंट लगेगा, 0 बढ़ेगा, सात दूना चौदह हो जाएगा। यानी कि मैं कह सकता हूं 14.2 करके आंसर आना चाहिए, और 14.2 करके आंसर ऑप्शन नंबर ए में है। तो आपका अगर आंसर है ऑप्शन नंबर ए के साथ तो बिल्कुल करेक्ट आपका आंसर हो जाता है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का सवाल है, देखिए और बताइए कि आपका राइट आंसर यहां पर क्या हो सकता है। चलिए यहां पर कहा जा रहा है कि 16 सेंटीमीटर त्रिज्या और 36 सेंटीमीटर ऊंचाई वाले धातु के एक शंकु को, यानी कि एक शंकु है, क्या है साथियों? एक शंकु है यहां पर, और कह रहे हैं कि 60 सेंटीमीटर उसकी त्रिज्या है, यानी कि सॉरी 16 सेंटीमीटर उसकी क्या है, 16 सेंटीमीटर उसकी त्रिज्या है, और इसकी ऊंचाई कितनी है, 36 सेंटीमीटर इसकी ऊंचाई है। तो ये धातु का एक शंकु है, इसको पिघलाया जाता है और 4 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले गोले गोला बनाया जाता है, इसका गोला बना दिया जाता है। यानी कि इसका मतलब यह है कि इस शंकु का और इस गोले का आयतन बराबर होगा। तो कह रहे कि इस प्रकार गोलों की संख्या कितनी होगी, तो कोई दिक्कत नहीं, गोले के आयतन को नीचे रख देंगे। देखिए ये निकालने के लिए पता क्या करेंगे, शंकु का आयतन क्या, शंकु का आयतन बटे गोले का आयतन, गोले का आयतन नीचे रख लेंगे, गोले का आयतन, गोले का आयतन। जैसे कि मैं कहूं ना साथियों, मैं अगर कहूं कि 12 में कितनी बार दो होंगे, तो कितनी बार दो होंगे, दो को नीचे रख लो, 12 को ऊपर छह बार दो होंगे, तो ऐसे ही करके साथियों ये है, बहुत इसमें और उसमें बहुत ज्यादा अंतर नहीं है। देखिए अब अगर इसके सूत्र की बात करें तो शंकु का आयतन साथियों कितना होता है, शंकु का आयतन होता है एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच, और गोले का आयतन क्या होता है साथियों, चार बटे तीन, क्या चार बटे तीन पाई आर क्यूब होता है। इतनी बात क्लियर है, बिल्कुल क्लियर। अब देखिए क्या क्या कट रहा है, पाई से पाई कट रहा है, तीन से तीन कट रहा है, यानी कि ऊपर आपका बचेगा साथियों आर स्क्वायर एच और नीचे बचेगा आपका चार गुणा आर क्यूब. तो कोई दिक्कत नहीं है। यहां पर आर कितना है साथियों, आर 16 है, यानी कि यहां पर आ जाएगा 16 गुणा 16 गुणा और एच कितना है 36 है, तो यहां पर 36 आ जाएगा और नीचे क्या आ जाएगा 4 गुणा, और इसका क्या है क्यूब है ना 4 का, तो 4 को 3 बार लिख लो, 4 को हमने साथियों 3 बार लिख लिया। इतनी बात क्लियर है, बिल्कुल क्लियर है। अब देखिए, अब देखिए चार एकम चार, चार चौक सोलह हो जाएगा, इस चार से ये चार कैंसिल, चार एकम चार, चार चौक सोलह, इस चार से ये चार कैंसिल, बचा क्या छत्तीस बचा। तो मैं कहूंगा कि इस प्रकार गोलों की संख्या कितनी होगी, तो 36 साथियों संख्या होगी। आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर डी के साथ। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर देखिए और बताइए सही जवाब आपका यहां पर क्या होगा। देखिए चलिए क्या लिखा हुआ है, कह रहे कि एक बैग में क्या साथियों, यहां पर अगर बात करें एक बैग में 441 की धनराशि 50 पैसे, 25 पैसे और 20 पैसे के सिक्कों के रूप में है, जिसका अनुपात 4 अनुपात तीन अनुपात दो के अनुपात में, तो कह रहे कि 25 पैसे के सिक्कों की संख्या मुझे बता दीजिए। तो इस सवाल में आपको कुछ नहीं करना होता है, मैं आपको बतला देता हूं। देखिए यहां पर अगर बात करें अनुपात जो है ना, वो सबसे पहले आप अनुपात लिख लेंगे। अनुपात है चार अनुपात तीन अनुपात दो, यानी कि चार एक्स, तीन एक्स और दो एक्स। अब क्या करना है, अगला देखिए जो चार का अनुपात है ना वो पचास पैसे के हैं। पचास पैसे का मतलब होता है एक बटे क्या साथियों, एक बटे दो, तो एक बटे दो, एक तो ऊपर आ जाएगा, दो नीचे आ गया। अब इसकी अगर बात करें पच्चीस पैसे यानी कि एक बटे चार होता है, तो एक तो ऊपर आ गया, चार नीचे आ गया। इसकी अगर बात करें बीस पैसे का मतलब होता है एक बटे पाँच। अरे भाई एक रुपए यानी कि सौ पैसे में बीस बीस के कितने पार्ट होंगे, पांच होंगे ना, तभी तो मैं एक बटे पाँच कह रहा हूं। अब इन सबको जोड़ दीजिए और इन सब का जो टोटल बनेगा ना साथियों वो चार सौ इकतालीस बनेगा, तो वो चार सौ इकतालीस बन जाएगा। इतनी बात क्लियर है, बिल्कुल क्लियर है। अब यहां पर अगर बात करते हैं साथियों, अब ये तो कट जाएगा, यहां पर क्या आ जाएगा साथियों, टू एक्स आ जाएगा। तो अब इसको जरा आप कैलकुलेट करके मुझे बताइए। तो इसको कैलकुलेट करके मैं आपको बताता हूं, पांच तिया पंद्रह हो जाएगा, पंद्रह एक्स प्लस चार दूना आठ हो जाएगा, आठ एक्स हो जाएगा, बीच में बटे कितना हो जाएगा साथियों, बीस हो जाएगा, बराबर आपका चार सौ इकतालीस हो जाएगा। अब देखिए ये आपका साथियों दो एक्स हो जाएगा, ठीक है, कितना हो जाएगा दो एक्स हो जाएगा, और ये आपका कितना हो गया, ये तो आपका तेईस एक्स हो जाएगा, तेईस एक्स बटे कितना हो जाएगा साथियों बीस हो जाएगा, ठीक है ना। इतनी बात क्लियर है। और बराबर आपका क्या हो जाएगा, बराबर आपका चार सौ इकतालीस हो जाएगा।
यहाँ पर साथियों x लिख लीजिए, यहाँ पर x आ जाएगा। अब देखिए 20 की गुणा क्या होगी, अगला स्टेप मैं आपको दिखा रहा हूँ। अगला स्टेप थोड़ा सा कलर साथियों यहाँ पर चेंज कर लेता हूँ। अगला स्टेप के लिए 20 की 2 से करेंगे तो कितना हो जाएगा साथियों, 20 दूना 40 हो जाएगा, बिल्कुल साथियों 40 एक्स हो जाएगा आपका ये, और ये आपका 23 एक्स रहेगा और बराबर आपका 441, 20 की गुणा हो जाएगी इससे तो यहाँ पर 20 आ जाएगा, ठीक है ना। ये आपका कितना हो जाएगा, 40 और 23 साथियों 60 और 3 तिरसठ एक्स हो जाएगा। कितना हो जाएगा साथियों, ये आपका तिरसठ एक्स हो जाएगा। तिरसठ एक्स, तिरसठ एक्स बराबर क्या हो जाएगा साथियों, 441 गुणा 20 बटे, ठीक है। अब एक काम करो, अगले स्टेप में साथियों ये तिरसठ यहाँ से हटके तिरसठ आपका यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है ना। चलिए तो अब अगर बात करें कि ये तीन से कट कर रहा है, देख लेते हैं एक बार ट्राई करके साथियों, तीन दूना छः, तीन एकम तीन, और इसको कट करिए तीन एकम तीन, एक चला गया चौदह हो गया, तीन चौक बारह, दो चला गया इक्कीस हो गया, तीन सत्ते इक्कीस, बिल्कुल साथियों कट कर रहा है। अब उसके बाद ये फिर से साथियों तीन से कट करे, बिल्कुल हो जाएगा। देखिए तीन सत्ते इक्कीस हो गया और तीन चौक बारह हो गया, दो जाएगा तीन नीम आपका सत्ताईस हो, सात सत्ते उनचास हो गया, यानी कि सात की बीस से करेंगे तो एक सौ चालीस कितना आ जाएगा, सात की, अच्छा ठीक है, सात की बीस से करेंगे कितना आ जाएगा, यानी कि x बराबर आपका 140 आ जाएगा। आपको समझ में आया यहाँ तक? अगर समझ में आया है साथियों तो बहुत अच्छी बात है। अब देखिए आपसे पूछा क्या जा रहा था कि 25 पैसे के सिक्कों की संख्या क्या है, तो 25 पैसे के सिक्कों की संख्या साथियों कितनी मैंने आपको बताई थी, ठीक है ना। 25 पैसे के सिक्कों की संख्या, ये 25 पैसे के सिक्कों की संख्या 3x थी, तो जब x बराबर 140 है तो 3x बराबर क्या आ जाएगा, यानी कि 3 गुणा एक क्या हो जाएगा, ठीक है ना, कितना हो जाएगा साथियों फटाफट बताइए। चौदह तिया बयालीस होता है, यानी कि 420 हो जाएगा। तो 420 आपका क्या होगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। थोड़ा सा समय अधिक लगा, लेकिन ये कैसा सवाल था, ये साथियों वैसा सवाल था जिसको अगर कोई बच्चा कर देता है तो वो बच्चा लाखों हजारों बच्चों को पछाड़ देता है, ये समझ लीजिए। चलिए उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का सवाल है, कहने के एक दुकानदार ने पतलून पर 25% की छूट की घोषणा की, उमेश दुकान में गया, वह छूट, देखिए एक दुकानदार ने पतलून पर कह रहे हैं कि 25% की छूट है, कितने की छूट है, 25% की छूट है, ठीक है ना। कहने के ए उमेश दुकान में गया और वे छूट के रुपए में 500 रुपए बचाना चाहता था, ठीक है ना, छूट के रुपए में साथियों 500 रुपए बचाना चाहता था। और यदि प्रत्येक पतलून का मूल्य 250 है, प्रत्येक पतलून का मूल्य कितना है, 250 है। अब यहां पर देख लीजिए, तो ऐसे करने के लिए उसे कितने पतलून खरीदने होंगे, 250 रुपए की पतलून है। अब इस पर वो पतलून पर 25% की छूट देता है, तो जरा इसका देखो 25% आखिर होता कितना है 250 का, कोई दिक्कत नहीं है। इसको अगर कट करेंगे साथियों चार सत्ते अट्ठाईस हो जाए, चार सत्ते अट्ठाईस तो ज्यादा हो जाएगा, चार छंग आपका चौबीस हो जाएगा, ठीक है ना, चार छंग चौबीस, एक यहाँ पर आ जाएगा, चार दूना आठ हो जाएगा और पॉइंट करके पांच आ जाएगा, यानी कि साढ़े बासठ होता है। तो साढ़े बासठ रुपए की क्या हो जाएगी साथियों, कमी हो जाएगी। साढ़े बासठ रुपए की क्या हो जाएगी साथियों, कमी हो जाएगी, ठीक है ना।
तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया। अब अगर बात करते हैं साथियों पाँच सौ रुपए, पाँच सौ रुपए की छूट पाने के लिए खरीदने वाले पतलूनों की संख्या कितनी होगी, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर साथियों हम क्या कर देंगे, सिंपल सा 500 की भाग साथियों साढ़े बासठ से कर देंगे और जो आएगा वो आपका साथियों आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। कितने पतलून खरीदने होंगे ये साथियों निकल आ गए, जीरो, इस पॉइंट को हटा के जीरो यहाँ पर बढ़ जाएगा। पाँच की अगर बात करें साथियों, एक काम करो, हाँ पाँच की अगर बात करें तो पाँच एकम पाँच हो जाएगा और इसको अगर बात करें पाँच एकम पाँच हो जाएगा, पाँच दूना दस हो जाएगा, पाँच पंजे पच्चीस हो जाएगा और अगर कट करें साथियों पाँच दूना दस हो जाएगा, जीरो आ जाएगा और ये आपका साथियों पाँच दूना दस पच्चीस आ गया और ये साथियों करके आठ आ जाएगा। तो मैं कहूंगा ऐसा करने के लिए उसे कितने पतलून खरीदने होंगे, आठ पतलून खरीदने होंगे। आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए अगला सवाल है, कह रहे कि यदि बीस पुरुष किसी काम को अड़तालीस दिनों में पूरा कर सकते हैं तो इस कार्य को चालीस दिन में पूरा करने के लिए कितने पुरुषों की आवश्यकता होगी। कह रहे कि अगर बीस पुरुष हैं और अड़तालीस दिनों में वो काम करते हैं तो चालीस दिनों में क्या साथियों चालीस दिन में पूरा करने के लिए कितने पुरुषों यानी कि कितने मैन की जरूरत होगी। तो बस साथियों बीस एकम बीस, बीस दूना चालीस हो जाएगा, दो से अगर कट करेंगे चौबीस आ जाएगा, यानी कि कितने मैन्स यानी कि कितने आदमी की जरूरत होगी, तो चौबीस आदमियों की जरूरत होगी। तो चौबीस क्या होगा साथियों, ये आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा और जिनका आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी है, मैं कहूंगा बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देख लीजिए अगले नंबर का सवाल है। ये सवाल भी साथियों अगर बात करें इस सवाल की तो ये भी साथियों बहुत इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम में डायरेक्ट आपको देखने को मिल सकता है। कह रहे कि एक वस्तु के अंकित मूल्य पर अगर तीस प्रतिशत की छूट दी जाती है तो इसके बाद चार सौ पचपन में उसका मूल्य हो जाता है। यानी कि तीस प्रतिशत की छूट दी जाती है तो जाहिर सी बात है सत्तर प्रतिशत में उसको बेचा जाता है, तो वो कितने रुपए की बिकती है, चार सौ पचपन रुपए की वस्तु बिकती है। वस्तु का अंकित मूल्य बताइए। तो जब सत्तर प्रतिशत की वैल्यू चार सौ पचपन है, ये हो जाएगी एक प्रतिशत की वैल्यू, और आपको एक तरीके से वस्तु का अंकित मूल्य ज्ञात करना है, यानी कि सौ प्रतिशत की वैल्यू आप ज्ञात कर लीजिए। इस जीरो से आपका ये जीरो कैंसिल हो जाएगा, सात से अगर कट करेंगे सात सत्ते उनचास तो ज्यादा हो जाएगा, सात छंग आपका बयालीस हो जाएगा, तीन जाएगा, सात पंजे आपका पैंतीस हो जाएगा, जीरो बच जाएगा, यानी कि छह सौ पचास साथियों वस्तु का अंकित मूल्य हो जाएगा और यही आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा छह सौ पचास। चलिए उसके बाद देखिए अगला सवाल है, ये क्वेश्चन साथियों अच्छे लेवल का है, देखिए और मुझे बताइए कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका कैसे होगा। कह रहे कि एक त्रिभुज है और उस त्रिभुज की भुजाएं आठ सेंटीमीटर, आठ सेंटीमीटर और बारह सेंटीमीटर हैं, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना होगा। यह सवाल आता है और बहुत सारे बच्चे इस सवाल को नहीं कर पाते। देखिए कभी भी अगर आपको त्रिभुजों की तीनों भुजाएं दे रखी हो और पूछा जाए कि इस त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा, तो सबसे पहले आप इसका अर्ध परिमाप निकालेंगे। क्या निकालेंगे साथियों, आप इसका सबसे पहले अर्ध परिमाप निकालेंगे। ये अर्ध परिमाप कैसे निकाला जाता है ये भी मैं आपको बता देता हूं। ये अर्ध परिमाप निकाला जाता है a plus B plus C बटे दो करके। A plus B plus C क्या है? ए है पहली भुजा, बी है दूसरी भुजा, सी है तीसरी भुजा। तो कैसे निकालेंगे साथियों, यानी कि आठ प्लस आठ प्लस बारह हो जाएगा बटे दो हो जाएगा। आठ आठ कितना हो जाएगा, देखिए ये बीस हो जाएगा, यानी कि अट्ठाईस बटे दो हो जाएगा, बोले तो साथियों चौदह हो जाएगा। यानी कि अर्ध परिमाप कितना निकलेगा साथियों, चौदह निकलेगा। पहली बात क्लियर है, बिल्कुल क्लियर है। अब देखिए इस अर्ध परिमाप को हम एस से एस, एस से डिनोट कर सकते हैं, ठीक है ना, क्योंकि साथियों अगर हमें मान लीजिए बार बार अर्ध परिमाप लिखना है तो इतना लंबा थोड़ी ना निकल पाएंगे, लिख पाएंगे बार बार अर्ध परिमाप, ठीक है। चलिए तो इसको एस से साथियों डिनोट करेंगे। अब अगर बात करते हैं, क्या यहां पर अगर बात करें कि त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, क्या कि त्रिभुज का क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है, ये मैं आपको साथियों बतला देता हूं, आप लोग यहां पर देख लीजिए। त्रिभुज के क्षेत्रफल का साथियों सूत्र होता है एस एस माइनस ए। क्या एस एस माइनस ए और एस माइनस बी और एस माइनस सी। ये एस क्या है अभी मैंने आपको बताया, एस अर्ध परिमाप है, यानी कि एस चौदह है और ए क्या है आठ सेंटीमीटर, बी आठ सेंटीमीटर, सी बारह सेंटीमीटर। अब आप याद कर लेंगे, बिल्कुल याद कर लेंगे। देखिए एस कितना है चौदह, चौदह आ गया गुणा एस माइनस ए कितना हो जाएगा, यानी कि चौदह माइनस आठ कितना हो जाएगा तो छह हो जाएगा, छह यहां पर आ गया। उसके बाद फिर से यहां पर छह आ जाएगा, एस माइनस सी यानी कि चौदह माइनस बारह कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। अब यहां पर अगर साथियों हम लोग बात करें, देखिए यहां पर अगर साथियों हम लोग बात करें इसको कैसे, देखिए ये छह छह है ना, एक काम करो ये तो बाहर आ जाएगा बहुत आराम से। अब आपके सामने है दो गुणा चौदह, चौदह को कैसे आप लिख सकते हैं, दो कर लो और साथियों यहां पर आप सात कर सकते हो। अब यहां पर दो दो बार है तो साथियों दो भी बाहर आ जाएगा, यानी कि छह गुणा दो बाहर आ गया और सात अंदर रहेगा, यानी कि बारह रूट सेवन क्या होगा, ये आपका त्रिभुज का क्षेत्रफल हो जाएगा बारह रूट सेवन और यही आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए अगला सवाल है, देखा जाए साथियों यहां पर अगर बात करिए भाग है, कहने के 27 भाग तीन गुणा चार, क्या 27 भाग तीन गुणा चार प्लस चार भाग दो ऑफ दो। तो आपको पता है सबसे पहले ऑफ को सॉल्व किया जाएगा। अगर हम इसको सॉल्व करें तीन नीम सत्ताईस तो नौ गुणा चार प्लस चार भाग दो गुणा दो यानी कि चार आ जाएगा। इस चार से ये चार कैंसिल हो जाएगा, लेकिन नौ चौ नौ चौ कितना हो जाएगा छत्तीस हो जाएगा, प्लस एक भी रहेगा तो ये कितना हो जाएगा सातों सैंतीस हो जाएगा। सैंतीस कौन से ऑप्शन में है तो ऑप्शन नंबर ए वाले में। इस प्रकार जिनका भी आंसर यहां पर है ऑप्शन नंबर ए के साथ मैं कहूंगा कि आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाता भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। तो कैसी लगी साथियों आपको ये क्लास, एक बार कमेंट सेक्शन में आप लोग जरूर बताएंगे। और जिस पीडीएफ की अगर बात करें साथियों, इस पीडीएफ को अगर आप लेना चाहते हो तो बहुत अच्छे से आप इसको ले सकते हैं। आपका 2025 का एग्जाम बहुत आराम से क्रैक हो जाएगा, क्योंकि साथियों फरवरी 2024 में आपका जो पेपर हुआ था उसकी शिफ्ट्स का सोल्यूशन अगर आपको मिल जाता है, क्योंकि तकरीबन एक महीना साथियों पूरी टीम इस पर लगी है और फिर ये पीडीएफ बन पाई है। तो ये दोनों पीडीएफ, ये दोनों पीडीएफ, एक तो फरवरी 2024 वाली और करंट अफेयर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वाली, ये दोनों पीडीएफ आपको पैंतालीस रुपए में दी जा रही है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है एसएससी जीडी करके, उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आप बाकी सारी चीजें आपको पता है।
के व्हाट्सअप में आ जाएंगे, वहां पर आपको एक क्यूआर कोड दिया जाएगा, उस क्यूआर कोड पर 45 का पेमेंट करके साथ ही पीडीएफ आप प्राप्त कर सकते हैं। उसके अलावा एसएससी जीडी करके एक प्लेलिस्ट का लिंक भी होगा, उस लिंक पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ वीडियोस ओपन हो जाएंगे। उन सभी वीडियोस को भी साथियों आप लोग वॉच कर सकते हैं अपने एग्जाम के लिए। तो अगर वाकई में आप सिलेक्शन पाना चाहते हैं तो साथियों आप डेली क्लास को अटेंड करा करिए, क्योंकि डेली जब आप क्लास को अटेंड करेंगे और फिर आप अपने एग्जाम हॉल में जाएंगे एग्जाम देने, तो आपको कुछ नया नहीं दिखेगा। आप कहोगे कि ये टेस्ट तो मैं, ये पेपर तो मैं डेली लगाया करता था Target Selection पर, रत्ती भर का साथियों चेंज नहीं होगा, ठीक है ना। तो अभी समय है, इस समय को बहुत अच्छे से आप लोग व्यतीत कीजिए। मेरा मानना है कि SSC GD में फर्स्ट प्रो प्रेफरेंस वाली जॉब आपको बड़े ही आराम से मिल जाएगी। तो इस वीडियो को हो सके तो अपने दो चार मित्रों के साथ शेयर कर देंगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। इस वीडियो को लाइक करके जाइएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा, प्यारे से कमेंट के माध्यम से बताइएगा कि क्लास आपको कैसी लगी। और टेलीग्राम का ग्रुप और व्हाट्सअप चैनल का ग्रुप भी डिस्क्रिप्शन में है, उसको भी ज्वाइन कर लेंगे आप लोग। तो मिलते हैं हम सभी लोग आने वाली वीडियो में। जय हिंद साथियों।